Hi guys, welcome with Kritika Saw. So madam ने अपना व्लॉग स्टार्ट किया और वो पहुंच गई है JIM पे। ऐसी सुनसान JIM जहां दूर दूर तक कोई पंछी भी नज़र नहीं आ रहे, आदमी तो खैर नहीं नज़र आ रहे, पंछी तक वहाँ नज़र नहीं आ रहा है। वैसे सुनसान JIM में High Risk Pregnancy का ख़तरा उठाते हुए मैडम गई है वॉकिंग करने के लिए। आई I mean mean, ये कौन सा लॉजिक हो गया कि वॉक करना है तो उसके लिए JIM जाना पड़ेगा? क्यों, आपके फ्लैट के नीचे आप वॉक नहीं कर सकते हो? जहाँ पार्किंग पे सब गाड़ी पार्क रहती है वहाँ आप जा कर के वॉक नहीं कर सकते हो? या फिर उतना ही वॉक करने का शौक़ है तो फिर ऊपर नीचे थोड़ा स्टेयर से ऊपर नीचे कर लो, या फिर इतना लंबा चौड़ा घर है उसी पे वॉक कर लो। लेकिन नहीं, स्पेशली वॉक करने के लिए JIM जाना, ये लॉजिक जो आप बता रहे हो, तो आपके तो थ्री मिलियन फॉलोअर्स हैं, सब देख रहे होंगे। तो अगर आपके लॉजिक से सब देखें तो सब यही काम करेंगे कि अरे हमारी मैडम ने, प्यारी दीदी ने, हमारी प्यारी भाभी ने इतना अच्छा लॉजिक बताया है कि वॉक करने के लिए JIM जाएं, तो चलिए हम लोग भी वॉक करने के लिए JIM जाते हैं। वाह मैडम, आपने तो बड़ा अच्छा लॉजिक बताया। और बोलती हैं कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ, मैं आप लोगों को कुछ अच्छा ही बताने की कोशिश कर रही हूँ ना अपने व्लॉग में, तो फिर आप लोग इतनी निगेटिविटी क्यों फैलाते हो? अच्छा, ये लॉजिक वॉजिक सब इसका बहाना है, ऐसा कुछ नहीं है। इसके दो मेनली reasons है जिसके वजह से ये मैडम चली गई है JIM। फर्स्टली तो कंटेंट, कि घर पे रह के क्या करेगी, घर वाला जितना कंटेंट है वो तो सबा ने ले लिया है, इस मैडम का तो वहाँ चारा चलेगा नहीं। तो अब मैडम सोच रही कि जनाब भी घर पे नहीं है तो वहाँ से पैम्परिंग वाला कंटेंट भी नहीं मिलेगा, तो क्या करूँ। और ईद की भी शॉपिंग ख़त्म हो चुकी है, तो बार बार शॉपिंग को कैसे कंटेंट बनाऊंगी। तो चलो नया ट्रेंड आ गया है कि JIM को बनाया जाए हमारा नया कंटेंट, इसीलिए। और घर से बाहर निकलने का मौका भी मिल जाएगा, घर में बैठे बैठे तो बोर ही होना है, कुछ करना तो है नहीं, सिर्फ पलंग तोड़ना है और खाना है। तो चलिए नया एक कंटेंट भी मिल गया, ट्रेंडिंग में भी अगर चला गया तब तो अच्छी बात है, मैं रोज़ चली जाऊंगी और इसी को अपना कंटेंट बना लूँगी। पहला पॉइंट तो ये है। सेकंड पॉइंट है सबके नज़र से बचने के लिए, खुद बचने के लिए नहीं, अपने पैसे को बचाने के लिए। अगर मैडम बेफिजूल का इस तरह से फालतू का खर्च नहीं करेगी तो पैसे इनके बैंक अकाउंट में तो बढ़ते ही चले जाएंगे, और जब पैसे का लेवल बढ़ेगा तो गवर्नमेंट को टैक्स भी तो पे करना पड़ेगा मैडम को। अब जैसा कि इनके व्यूज़ से इनको इनकम हो रही है, इनके वन मिलियन टू मिलियन व्यूज़ जाते हैं, खैर अभी तो टू मिलियन नहीं जा रहे हैं, वन ही तक जा रहे हैं, लेकिन फिर भी वन मिलियन व्यूज़ जाते हैं, एक लाख रुपया लमसम एक ही वीडियो से मिल जाता है। तो मैडम के जब बैंक अकाउंट में पैसे बढ़ते ही जाएंगे बढ़ते ही जाएंगे तो उसका टैक्स तो मैडम को पे करना पड़ेगा। तो मैडम सोच रही है कि चलो कहीं सही जगह यूज़ नहीं करो, चलो ना फालतू जगह में, अब फ्री का तो JIM जाना नहीं है, JIM में जाने के बाद पैसे तो वहाँ देने ही पड़ते हैं कि आप किस किस दिन जाओगे।
वहाँ पर आपको चार्ज लगेगा ही। तो चलो अब फालतू का खर्च कर लेती हूँ, क्योंकि अगर बैंक में रहा तो गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा, उस टैक्स से लोगों का भलाई होगा तो वो तो मुझे करना नहीं ना है, मुझे तो सिर्फ अपना भलाई करना है। तो बस चलो मैं JIM में जाकर ही पैसे खर्च करती हूँ, ना टैक्स भरनी पड़ेगी ना लोगों की भलाई होगी। हाँ भले मेरे थ्री मिलियन फुल फॉलोअर्स है, उनको लगता है कि मैं उनकी भलाई के लिए बहुत कुछ करती हूँ, अच्छा अच्छा ज्ञान बांटती हूँ, लेकिन असली बात तो कोई जानता नहीं है। असली बात अब जानेंगे तो फिर मेरे थ्री मिलियन फॉलोअर्स के सामने मैं आदर्श दीदी, आदर्श भाभी कैसे बन जाऊँगी। इसीलिए ये सारे पैतरे मैडम ने आजमाया है कि किस तरह से घर से दूर हटा जाए, किस तरह से खुद को छुपाया जाए, अपने पैसे को छुपाया जाए और फालतू के इधर उधर खर्च किए जाए। ये था मैडम का नया trending content, gym gym gym, वो भी High Risk Pregnancy में।